नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। शाहीन बाग में काफी दिनों से विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। caa को लेकर अगर देखा जाए तो देश भर में कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और ऐसे में अगर शाहीन बाग की बात की जाए तो लगभग एक महीने से ज़्यादा हो रहे हैं वहां पर विरोध प्रदर्शन होते हुए। लेकिन शाहीन बाग स्थल में उस वक्त, प्रदर्शन स्थल में उस वक्त हंगामा हो गया जब एक संदिग्ध महिला बुरके, बुर्का पहनकर आई और वो वीडियो बना रही थी। जी हाँ, बता दें आपको कि बुरके में वीडियो बनाते वक्त धरना दे रही महिलाओं ने उस महिला को, संदिग्ध महिला को पकड़ लिया और उस वक्त हंगामा हो गया। जी बता दें आपको कि दरअसल वो महिला वहां पर बुर्का पहनकर आई थी और प्रदर्शनकारी महिलाओं से सवाल पूछने लगी। इसके बाद महिलाओं को शक हुआ और उसके बाद उसकी तलाशी ली गई। तलाशी में उसके पास कैमरा पाया गया और इसी बात पर वहां पर हंगामा होने लगा। जी हाँ, बता दें आपको शाहीन बाग में काफ़ी दिनों से ये प्रदर्शन जो है वो चला आ रहा है। यहाँ पर caa को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और ऐसे में अगर देखा जाए तो यहाँ पर जिस तरह से वो उस महिला का जो है कैमरा छिपा कर लाना और वीडियो बनाना एक तरह से कई सारे सवाल खड़ा करता है। कई सारे कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर जबकि दिल्ली चुनाव भी है और ऐसे समय में इस तरह से उस महिला का यहाँ पर वीडियो बनाना कई तरह के सवाल खड़ा करता है। कई लोग इस पर सवाल कर सकते हैं, कहीं ये बीजेपी के जासूस तो नहीं या फिर किसी और पार्टी के जासूस तो नहीं। इस तरह के तमाम तरह की बातें हैं। वहीं बता दें आपको कि जब पूछताछ हो रही थी तो संदिग्ध महिला महिला का नाम गुंजन है और उसका गुंजन कपूर है और उसने बुरके में कैमरा लगाकर वीडियो बना रही थी। उसके पास इसका कोई जवाब नहीं है कि वो बुर्का पहनकर क्यों नहीं आई, वो पैच क्यों आई थी, वो ये बोलना था। जी हाँ, उसके पास इसका कोई जवाब नहीं है कि वो बुर्का पहनकर क्यों आई थी और वो छुप कर वीडियो क्यों बना रही थी। बता दें आपको कि जब प्रदर्शनकारी कारी महिलाओं से उस संदिग्ध महिला ने सवाल पूछना शुरू किया तो प्रदर्शनकारी महिलाओं को शक हुआ उस महिला पर, उसके बाद उसकी पूछताछ होने लगी। और ऐसे में कई सवाल उठते हैं क्योंकि दिल्ली चुनाव भी है और ऐसे में जिस तरह से अगर बात की जाए राजनीतिक पार्टी की तो शाहीन बाग को लेकर भी लगातार आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं कि शाहीन बाग में जो प्रदर्शन हो रहे हैं उसका जिम्मेदार कौन है और जिस तरह से वहां पर जो है लोगों को परेशानी हो रही है उसको लेकर बीजेपी पर भी आरोप प्रत्यारोप है, तो वहीं केजरीवाल सरकार पर भी आरोप प्रत्यारोप है। बता दें आपको कि जिस तरह से दिल्ली चुनाव का मुद्दा बना हुआ है, caa को लेकर कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और बीजेपी सरकार इस पर कड़ी प्रतिक्रिया भी जाहिर कर रही है, रैली का संबोधन कर रही है और रैली में एक तरह से जागरूक कर रही है जनता को कि caa किसी की नागरिकता नहीं छीनती है, बल्कि नागरिकता देने के लिए है। और ऐसे में इस संदिग्ध महिला का आना, वो भी मैं बुर्का पहनकर और इसके साथ ही कैमरा छुपाकर वीडियो बना रही थी। बता दें आपको कि ये एक यूट्यूब के लिए वीडियो बना रही थी, इसका एक यूट्यूब चैनल है और उसके लिए वो वीडियो बना रही थी। और इसके बाद पुलिस फौरन मौके पर पहुंची और महिला को अपनी हिरासत में ले लिया। जानकारी के अनुसार महिला का नाम गुंजन कपूर है और जो अपना एक यूट्यूब चैनल चलाती है, अब पुलिस उस महिला से पूछताछ कर रही है। अब देखना होगा कि इस पर और भी क्या बातें सामने आती है। हालांकि कहा जा रहा है कि ये एक यूट्यूब चैनल चलाती है और हो सकता है कि वो अपने चैनल के लिए कुछ बातें जानने के लिए यहाँ पर आई हो। यहाँ पर कई तरह के सवाल उठते हैं। यहाँ पर दिल्ली चुनाव है और ऐसे में सवाल ये भी उठता है कि किसी राजनीतिक पार्टी से तो कोई कनेक्शन नहीं है। तमाम तरह की बातें हैं। वहीं शाहीन बाग में लगभग एक महीने से ज़्यादा हो चुके हैं और वहाँ पर विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसे में अगर पार्टियों की बात की जाए तो जिस तरह से अमित शाह का ने कहा था, गृह मंत्री अमित शाह ने, कि कोई कुछ भी कर ले या फिर कितना भी विरोध हो लेकिन caa वापस नहीं होगा। वहीं सबसे बड़ा मुद्दा nrc को लेकर भी है, क्योंकि अगर देश भर में nrc होता है तो caa पर जो है सवाल उठने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर परेशानी सिर्फ मुस्लिम समुदाय की नहीं, नहीं बल्कि हर किसी को होगी, क्योंकि यहाँ पर नागरिकता साबित करनी पड़ेगी। लेकिन जिस तरह से पीएम मोदी ने कहा था कि अभी nrc को लेकर, देश भर में nrc लागू करने को लेकर अभी हमारी सरकार में कोई भी चर्चा नहीं हुई है। अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या आगे आने वाले समय में, यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि क्या जो मुद्दे हैं जिस पर अगर बेरोजगारी की बात की जाए या फिर अर्थव्यवस्था की बात की जाए, क्या इन मुद्दों को ढकने के लिए ऐसे कानून लाए जाते हैं। वहीं अगर शाहीन बाग में जिस तरह से महि-, संदिग्ध महिला का जो ये घटना सामने आया है जिसमें उन्होंने बुर्का पहनकर वो पहुंच गई शाहीन बाग और वहां पर पूछताछ करने लगी, इसके बाद उनका वीडियो बनाना, कई तरह के सवाल खड़े करते हैं। आपको क्या लगता है इस बात में? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और अपने सुझाव हमें ज़रूर दें। आपके सुझाव बहुत ही महत्वपूर्ण है। बाकी तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।